Well hello दोस्तों, आज मैं एक 2021 में रिलीज़ हुई एक कैनेडियन हॉरर कॉमेडी मूवी की स्टोरी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इस मूवी को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लो ताकि सभी लेटेस्ट मूवीज़ के इनविटेशन आप तक पहुँचते रहें। So let's begin with the movie Brain Freeze. जैसे ही मूवी स्टार्ट होती है, हमें एक गोल्फ ग्राउंड का सीन दिखाया जाता है, जहां एक मल्टीनेशनल बायोटेक कंपनी एक fertilizer का स्प्रे कर रही होती है, जिससे बर्फ में भी घास हरी भरी रहे और गोल्फ खेलने वाले लोग पूरे साल गोल्फ खेल सकें। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम आइलैंड की कम्युनिटी के सिक्योरिटी गार्ड Dan को देखते हैं, जो टाउन का चक्कर लगा रहा था। तभी उसे साइकिल पर फोन यूज करता हुआ एक André नाम का लड़का दिखाई देता है, जो बिना रुके ही उसके कार के सामने से निकल जाता है, जिससे उसका एक्सीडेंट होते होते बचा था। इसीलिए Dan André को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे इग्नोर करके वहां से चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि अगर किसी को आइलैंड से सिटी तक जाना है तो उसे ब्रिज से होकर ही जाना होगा, क्योंकि वो ही एकलौता रास्ता है सिटी में जाने का। फिर हम Dan को देखते हैं जो अपनी बेटी पैट्रिसिया को कॉल करता है और डिनर अपने साथ करने को कहता है, पर पैट्रिसिया उसे इससे साफ इनकार कर देती है। अब अगले सीन में हम André को देखते हैं जिसकी मॉम काम से लेट हो गई थी और अभी तक वापस नहीं आई थी। तो André की छोटी बहन की बेबी सिटर कैमिलिया André को उसकी छोटी बहन की जिम्मेदारी देकर वहां से चली जाती है। फिर हम Dan को देखते हैं जो लकड़ी के बुरादे की मदद से आग जलाने की कोशिश करता है, लेकिन उससे आग नहीं जल रही थी, तो वो गन के बुलेट की मदद से आग जलाता है। उन बुलेट्स के वजह से वहाँ एक छोटा सा धमाका होता है जिसमें Dan की आईब्रोज जल जाती हैं, जिससे वो काफी फनी लग रहा था। फिर अगले सीन में हम André की मॉम को देखते हैं जो कि जूस बना रही थी। Annie की बेबी सिटर कैमिलिया अभी तक नहीं आई थी, तो वो Annie की जिम्मेदारी André को दे जाती हैं। इसके बाद हम माइकल को देखते हैं जो कि टाउन का सबसे अमीर आदमी होता है। वो देखता है कि उस बायोटेक कंपनी के fertilizer की वजह से गोल्फ ग्राउंड की घास हरी और ताज़ा है, इससे वो बहुत खुश था। फिर हम देखते हैं कि उसके घर मौद और उसकी वाइफ मार्शल आते हैं। उसके पास एक डॉग भी होता है जिससे वो बहुत प्यार करती है। उस दौरान माइकल बहुत खुश था। वो उनसे कहता है कि ग्राउंड खेलने के लिए बिल्कुल तैयार है। वहीं André Annie के वजह से बहुत परेशान था क्योंकि उसकी बेबी सिटर आज नहीं आई थी। वहीं हम देखते हैं कि पैट्रिसिया माइकल के लिए काम करती है, इसीलिए वो उसके साथ गोल्फ ग्राउंड में थी। तभी उसके पास उसके डैड Dan का कॉल आता है, पर वो उसका कॉल काट देती है। तभी हम देखते हैं कि ग्राउंड में डाला गया fertilizer पाइप के जरिए लोगों के पीने के पानी में जा रहा है, जिसे एक आदमी पी लेता है। फिर वो आदमी फल लेने के लिए पहुंचता है। वहाँ उसे बहुत अजीब महसूस हो रहा था। वहाँ से वो अपनी गर्लफ्रेंड के घर आ जाता है। वहाँ वो देखता है कि उसके दांत हरे हो गए हैं। फिर धीरे धीरे देखते ही देखते वो आदमी एक Zombie में बदल जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड पर अटैक कर देता है और उसे बहुत बुरी तरह से काट लेता है, जिससे उसे बहुत दर्द हो रहा था और कुछ देर बाद ही वो भी एक Zombie में बदलने लगती है। फिर हम माइकल को देखते हैं जो मार्शल और मौत के साथ वापस अपने घर आता है। वो देखता है कि वहाँ के सभी लोग इन्फेक्टेड हो गए हैं। मार्शल का डॉग उसकी तरफ दौड़कर आता है और उसे काट लेता है, क्योंकि वो भी इन्फेक्टेड हो चुका था। अब इन्फेक्टेड डॉग के काटे जाने के बाद मार्शल भी इन्फेक्टेड हो जाती है। तभी पीछे से और भी इन्फेक्टेड लोग आते हैं। ये देखकर मौत और माइकल मार्शल को पीछे ही छोड़ देते हैं और घर के अंदर आ जाते हैं। पर उनके साथ वो डॉग भी अंदर आ गया था। वो मौत के पैरों में काट लेता है, जिससे अब मौत भी एक Zombie बन चुका था। वो माइकल के पीछे जाता है, पर उससे बचने के लिए माइकल एक रूम में छुप जाता है। वहीं हम Dan को देखते हैं, जिसे एक लेडी ने अपने पड़ोसियों को चेक करने के लिए बुलाया था। लेकिन जब Dan उन्हें चेक करता है, वो देखता है कि वो बहुत अजीब थे, क्योंकि अब वो भी इन्फेक्टेड हो चुके थे। तभी Dan के पीछे खड़ी वो लेडी भी अचानक एक Zombie में बदल जाती है और वो Dan पर हमला कर देती है। पर Dan जल्दी से अपनी कार में छुप जाता है, जिससे वो Zombie उसे नहीं काट पाती। ये सब देखकर Dan बहुत डर गया था और वो पैट्रिसिया को कॉल करता है, पर पैट्रिसिया उसका कॉल नहीं उठा पाती क्योंकि वो अभी भी एक कमरे में छुपी थी जिसमें Zombies आने की कोशिश कर रहे थे। फिर हम André की मॉम को देखते हैं जो इन्फेक्टेड पानी पीने के बाद Zombie बन गई थी। फिर वो André पर हमला कर देती है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, पर इससे वो बहुत डर गया था और उनसे बचने के लिए वो घर से बाहर भागने लगता है। बाहर उसकी मॉम को एक कार ठोक देती है जिसमें Dan बैठा था। कार से टकराने के बावजूद वो घसीटती हुई André की तरफ आ रही थी। André उसकी मदद करने की कोशिश करता है, पर Dan उसे ऐसा करने से मना कर देता है और वहां से चला जाता है। पर उसके बाद भी André अपनी मॉम को घसीटते हुए अपने घर में ले आता है। हालांकि उसी दौरान उसके पीछे और भी Zombies पड़ गए थे, लेकिन वो उनके आने से पहले ही घर का दरवाज़ा बंद कर देता है। इसके बाद वो पुलिस को कॉल करने की कोशिश करता है, पर उसे पता चलता है कि उस आइलैंड को पूरी तरह से क्वारंटाइन कर दिया गया है, जिससे वहां मौजूद कोई भी बाहर नहीं निकल सकता। तभी André देखता है कि उसकी मॉम उसकी छोटी बहन के पास जाने की कोशिश कर रही थी, इसलिए वो उन्हें घसीटते हुए बाथरूम में ले आता है और वहीं बंद कर देता है। वहीं Dan अपनी बेटी पैट्रिसिया को ढूंढते हुए उसकी वर्कशॉप तक पहुंचता है। वहां बहुत सारे Zombies उस पर हमला कर देते हैं, पर वो उन्हें एक एक करके मारता जाता है। वहीं हम देखते हैं कि सिटी और आइलैंड को कनेक्ट करने वाले ब्रिज को ब्लास्ट कर दिया गया है, जिससे वहां तक वो इन्फेक्शन ना पहुंचे। ब्रिज के टूटते ही पूरे आइलैंड की लाइट्स चली जाती हैं। तभी André के फोन की बैटरी भी चली जाती है और उसका फोन स्विच ऑफ हो जाता है। फिर André को लगता है कि उसकी मॉम को भूख लगी होगी, तो वो उनके पास जाता है, लेकिन उसके पीछे पीछे उसकी छोटी बहन Annie भी वहां आ जाती है। अब उसे देखकर उसकी मॉम उस पर हमला करने की कोशिश करती है, पर André उनका ध्यान भटकाता है और उन्हें अपने पीछे पीछे बाथरूम से बाहर ले आता है। बाहर आते ही वहां रखा टीवी अचानक से उसकी मॉम के सर पर गिर जाती है, जिससे उनका सर बहुत ही बुरी तरह से दब जाता है और वहीं उनकी मौत हो जाती है। इससे André बहुत दुखी था। फिर André एक सीढ़ी लगाकर बाहर के हालात देखता है। वहां कुछ Zombies उसका इंतजार कर रहे थे, तो André अपनी बहन Annie के साथ गेट पर खड़े होकर गेट खोल देता है। सभी Zombies अंदर आते हैं और वो बिल्ली की आवाज़ सुनकर उसके पीछे चले जाते हैं। तभी मौका देखकर André बाहर चला जाता है, पर बाहर और भी Zombies उसके पीछे पड़ जाते हैं और उसे चारों ओर से घेर लेते हैं। चारों ओर से घेरने के बाद अब André के पास वहां से निकलने का कोई और रास्ता नहीं बचा था, पर जिससे पहले Zombies उस पर हमला करते पीछे एक शॉप से Dan उसे अंदर खींच लेता है। फिर André Dan से वहां से बाहर निकलने का तरीका पूछता है तो André उसे बताता है कि ब्रिज टूटने के बाद से इस आइलैंड से बाहर नहीं जा सकते क्योंकि नदी का पानी बहुत ठंडा है और उसे कोई पार नहीं कर सकता। उसके बाद André पैट्रिसिया को देखता है जो कि एक Zombie बन गई है, इसलिए Dan बहुत दुखी है। उसने पैट्रिसिया को एक जगह बंद कर दिया है क्योंकि उसे अभी भी उम्मीद है कि वो उसे ठीक कर सकता है। वहीं हम माइकल को देखते हैं जो उसी मल्टीनेशनल कंपनी को कॉल करता है। वो उससे कहते हैं कि वहाँ हमारे एक्सपर्ट्स की टीम पहुँचने वाली है जो आइलैंड पर हुआ सारा डैमेज सही कर देंगे और हमारी कंपनी ने क्लीन अप भी शुरू कर दिया है। वहीं रेडियो पर Dan और André आरजे पैट्रिक को सुन रहे होते हैं। वो कहता है कि आइलैंड के लोगों को वहां से नहीं लाया जाएगा क्योंकि उनके वजह से सिटी के लोग भी इन्फेक्टेड हो सकते हैं। Dan पैट्रिक को कॉल करता है। वो उससे कहता है कि यहाँ हमारे तरह और भी लोग हैं जो अभी इन्फेक्टेड नहीं हुए हैं, पर पैट्रिक कहता है कि हम उनकी मदद नहीं कर सकते क्योंकि उनके साथ यहाँ इन्फेक्शन के आने का भी खतरा है। ये सुनकर Dan पूरी तरह से निराश हो जाता है। André Dan से कहता है कि अगर तुम्हें पैट्रिसिया को ठीक करना है तो हमें पहले पता लगाना होगा कि ये वायरस कहाँ से आया है ताकि हम इसका इलाज कर सकें। तभी Dan समझ जाता है कि एक पानी ही ऐसी चीज़ है जिसके ज़रिए ये वायरस इतनी तेज़ी से फैल सकता है। André भी उसकी बातों से एग्री करता है क्योंकि वो भी पानी नहीं पीता, शायद इसलिए वो वायरस से इन्फेक्टेड नहीं हुआ है। यहाँ पर Dan को लगता है कि ज़रूर किसी टेररिस्ट ने वाटर सप्लाई में वायरस मिलाया होगा, पर André को ऐसा नहीं लगता क्योंकि उस आइलैंड पर किसी भी टेररिस्ट का आना लगभग इम्पॉसिबल है। उसके बाद Dan, André, उसकी छोटी बहन Annie और साथ ही पैट्रिसिया को भी लेकर वहां से जाने लगता है। उस दौरान उसने पैट्रिसिया का चेहरा पिंजरे से कवर कर रखा था ताकि वो उनको काट ना सके। वहां पर मौजूद बाकी Zombies भी उन पर अटैक करने की कोशिश करते हैं, पर वो किसी तरह वहां से जल्दी से निकल जाते हैं। उसके बाद हम कैमिलिया को देखते हैं जो पैट्रिक को कॉल करती है और उससे कहती है कि उस आइलैंड पर अभी भी बहुत से अच्छे लोग रहते हैं जो अभी वायरस से इन्फेक्टेड नहीं हुए हैं। तो पैट्रिक कहता है कि जब तक वो वायरस उस आइलैंड तक ही है तब तक पूरी दुनिया सुरक्षित है, पर एक बार वो बाहर आ गया तो कोई भी उस इन्फेक्शन को लोगों में फैलने से नहीं रोक सकता। उसके बाद हम माइकल को देखते हैं जिसके पास बायोटेक कंपनी की दो लड़कियां पहुंचती हैं, जिससे वो बहुत खुश होता है क्योंकि उसे लगता है कि वो उसे बचाने आई हैं। वो कहता है कि मैंने सभी डॉक्यूमेंट्स और कॉन्ट्रैक्ट्स जला दिए हैं, अब तुम बाकी बचे fertilizer अपने साथ ले जाओ और उस ग्राउंड की घास को भी पहले जैसा ठीक कर दो। वो लड़कियां अपने साथ उस वायरस का एंटीडोट भी लाई थी। जब माइकल उन एंटीडोट्स को चेक कर रहा होता है तभी वो दोनों लड़कियां ज़बरदस्ती उसे वो वायरस पिला देती हैं, जिससे वो भी एक Zombie में बदल जाता है। फिर हम Dan को देखते हैं जो वाटर सप्लाई तक पहुंच चुका था।
वो André से अपनी बहन एनी को उसी कार में छोड़ने को कहता है और वो पैट्रिसिया को अपने साथ ले जाते हैं। जब वो बिल्डिंग में पहुँचते हैं, तब पैट्रिसिया जल्दी से दौड़कर वहाँ भरे पानी के एक टैंक में कूद जाती है और उसमें पूरी डूब जाती है। ये देखकर Dan भी पानी में आ जाता है, लेकिन उस पानी से एक बहुत खतरनाक Zombie बाहर आता है और उस पर हमला करने लगता है। पर Dan के पास पैट्रिसिया के होने की वजह से वो उसे कुछ नहीं करता और André के पीछे चला जाता है। André अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भाग जाता है। वहीं Dan पैट्रिसिया को पानी से बाहर निकाल रहा था, पर तभी पैट्रिसिया का हाथ Dan के हाथ में आ जाता है और पैट्रिसिया फिर से पानी में चली जाती है। फिर हम André को देखते हैं जिसके पीछे बहुत सारे Zombies पड़े थे, पर उनके पकड़ने से पहले ही वो कार में बैठ जाता है और सेफ हो जाता है। फिर Dan भी पैट्रिसिया की मदद से उन Zombies से बचते बचते अपनी कार में आ जाता है। उसके पास पैट्रिसिया का वो खड़ा हुआ हाथ भी होता है जिसकी मदद से André उसका मोबाइल अनलॉक कर लेता है। फिर हम बायोटेक कंपनी वाली लड़कियों को देखते हैं जो उस ग्राउंड में उस एंटीटोड को डाल देती हैं, जिससे वहाँ की घास ठीक होने लगती है। वहीं Dan अब माइकल के घर पहुँच चुका था, पर वहाँ कोई गेट नहीं खोलता, तो Dan पीछे से अंदर जाता है और गेट खोलकर बाकी सबको भी अंदर ले लेता है। वहाँ पहुँचने के बाद André Annie के चारों ओर फर्नीचर की दीवार बना देता है ताकि वो वहाँ से कहीं जा ना सके और सेफ रहे। फिर André Dan के पास जाता है, जिसके बाद उन्हें वहाँ मार्शल का डॉगी मिलता है जो कि अभी पूरी तरह से घास में बदल गया था, पर वो अभी भी सांस ले रहा था, इससे वो दोनों हैरान थे। फिर Dan André से वापस जाकर एनी का ख्याल रखने को कहता है और खुद अकेले आगे जाता है। पर जब André वापस आता है तो उसे एनी नहीं मिलती क्योंकि वो चलते हुए हॉल तक आ गई थी। वहीं Dan जब बेसमेंट में आता है तो वो देखता है कि वहाँ टाइम बॉम्ब लगा हुआ है। ये टाइम बॉम्ब किसी और ने नहीं बल्कि उन बायोटेक कंपनी वाली लड़कियों ने ही लगाया था ताकि वो उस कंपनी के खिलाफ सभी सबूत मिटा सकें। Dan उस टाइम बॉम्ब को बंद कर देता है, लेकिन उसी दौरान वो भी उस fertilizer के कांटेक्ट में आ जाता है। वहीं जब उन लड़कियों को पता चलता है कि टाइम बॉम्ब बंद हो गया है तो वो फिर से अंदर आती हैं। अंदर उन्हें एनी मिलती है, उनमें से एक लड़की उसे वो fertilizer पिला देती है। तभी वहाँ André आता है जो एनी को देखकर काफ़ी खुश था। वो उसे अपने साथ ले लेता है, पर तभी वहाँ उसे वो दोनों लड़कियाँ नजर आती हैं जिनसे वो काफ़ी डर जाता है। फिर दोनों मिलकर उसे fertilizer पिलाने की कोशिश करती हैं, लेकिन तभी एनी उनमें से एक को काट लेती है क्योंकि अब वो भी एक Zombie बन चुकी थी। फिर पीछे से Dan भी दूसरी लड़की पर हमला कर देता है क्योंकि अब वो भी Zombie बन चुका था। वो उस लड़की को काट लेता है। उसी दौरान एक एंटीटोड वहां पर गिर जाता है जो कि एनी और Dan के ब्लड सेल्स में मिल जाता है। André उससे दूर भागता है, पर एंटीटोड लगने के बाद भी Dan André को खाने उसके पीछे आता है, पर एनी को देखकर वो उसे कुछ नहीं करता और वहीं खड़े होकर पेड़ों की तरह धूप सेकने लगता है। फिर हम उस कंपनी के उन लड़कियों को देखते हैं जो एक दूसरे को इन्फेक्टेड समझकर गोली मार देती है। फिर André को पैट्रिसिया का कॉल मिलता है जिससे वो अपनी और अपनी छोटी बहन की वीडियो रिकॉर्ड करता है और लोगों से मदद मांगता है। ये देखकर कैमिलिया को बहुत दुख हो रहा था। फिर आर्मी उस आइलैंड तक पहुंच जाती है। वो लोग सबको मार रहे थे, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता कि वो इन्फेक्टेड है या नहीं।
ये देखकर André बहुत डर जाता है और वहीं पर छुप जाता है। तभी एंटीटोड की वजह से एनी वापस एक इंसान बन गई थी। वहीं हम Dan को देखते हैं, अब वो भी एक इंसान बन चुका था। जब आर्मी वाले Dan के पास पहुंचते हैं तो वो उन्हें सब समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसकी नहीं सुनते और उसे और पैट्रिसिया को जलाकर मार देते हैं। वहीं अब André नदी किनारे पहुंच चुका था। वहां कैमिलिया एक बोट के साथ उसे लेने आई थी। वापस आते समय André के पास पैट्रिसिया का हाथ भी था, जिसकी अब उसे कोई ज़रूरत नहीं थी, तो वो उसे पानी में डाल देता है। फिर हम देखते हैं कि एक मछली उसे खाकर इन्फेक्टेड हो जाती है और यहाँ हमें पता चलता है कि अब वो वायरस शहर तक भी पहुँच जाएगा और यही मूवी एंड होती है। Hope you enjoyed this video. For more such video subscribe to our channel and press the bell icon. और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मूवी की स्टोरी और एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। Thanks for watching.